Hello everyone, a very good evening to all of you. Am I audible and visible? क्या आप सभी को मेरी आवाज आ रही है और मैं दिखाई दे रही हूँ? गुड इवनिंग एवरीवन, सत श्री अकाल, क्या हाल चाल, कैसे हैं आप सभी? यार एक बारी फटाफट से सारे मेरे बच्चे आ जाएंगे एंड फटाफट से मुझे बता देंगे कि भाई क्या हाल चाल है तुम्हारे, कैसे हो तुम लोग। We are waiting for you. Oh how sweet is that. चलो भाई, तो एक बार सारे बच्चे जल्दी जल्दी से आ जाओ फटाफट से यार, क्लास को लाइक और शेयर कर दो विद योर फ्रेंड्स ताकि वो लोग भी आ जाए, बिकॉज आज की क्लास बच्चों हमारी ताबड़तोड़ बैच की फर्स्ट क्लास है। तो जल्दी जल्दी आ जाओ यार, क्योंकि मैं तो सुपर डुपर एक्साइटेड हूँ। तुम लोग कैसे हो ये बता दो। Good evening, good evening, good evening everyone, good evening जी, क्या हाल चाल, कैसे हैं आप सभी? एक बारी जल्दी जल्दी से इन द कमेंट सेक्शन सारे बच्चे लिख देंगे कि भाई कैसे हैं। Good evening everyone. तो बैच से खुश हो? कल बैच की अनाउंसमेंट दी थी मैंने एंड आई होप सभी बच्चों को वो काफी अच्छी लगी, सभी बच्चे काफी ज्यादा खुश हैं। ठीक है, जल्दी जल्दी से आ जाओ यार फटाफट, क्लास को लाइक और शेयर भी कर दो विद योर फ्रेंड्स ताकि हम लोग चले फिर आगे। तो ताबड़तोड़ बैच क्या है मुझे बताने की जरूरत नहीं है, क्योंकि कल ही मैंने वीडियो डाला था चैनल पे अबाउट दिस बैच कि कैसे ये बैच हमारे लिए इतना ज़्यादा खास होने वाला है, इंटरेस्टिंग होने वाला है, मज़ेदार होने वाला है और इस बैच में सारी की सारी चीज़ें आपको मिलने वाली हैं, right. Thank you everyone, thank you for all your lovely wishes for thirty K. Congratulations to you too. आप सबको भी कॉन्ग्रेचुलेशंस थर्टी के का, क्योंकि आपके बिना ये बिल्कुल भी पॉसिबल नहीं हो पाता, आपसे ही मैं हूँ। चलिए ताबड़तोड़ शुरू कर दें यारो। ये सही बात लिखी है एक बच्चे ने इन द कमेंट सेक्शन कि ताबड़तोड़ शुरू कर देते हैं। और बैच का नाम भी यार मेरे को तो मतलब काफी अच्छा, काफी मजेदार सा नाम लगा मुझे, काफी सेक्सी सा नाम है ताबड़तोड़ बैच, राइट। कि तुरंत जो चीज दिमाग में आए उसे बस कर दो। चलो भाई शुरू करें। Are we guys excited for this amazing amazing session? All right, तो बच्चे पार्टी आज हम लोग करने वाले हैं the adventure को शुरू। The adventure class 11th में बच्चों को one of the toughest chapter लगता है, बट ट्रस्ट मी ये काफी मजेदार चैप्टर है और आप लोगों को काफी मजा आएगा। ठीक है, हाँ, पूरे यूट्यूब पर इसकी एक्सप्लेनेशन दो या तीन जगह पर ही मौजूद है। कहीं कहीं पर बहुत ही ज़्यादा छोटी एक्सप्लेनेशन है समरी टाइप की, कहीं कहीं पर चार घंटे की एक्सप्लेनेशन है, बहुत ही ज़्यादा इलेबोरेट कर रखा है चैप्टर को। बट हम लोग इस चैप्टर को वैसे ही पढ़ेंगे जैसे हम लोग हर चैप्टर पढ़ते हैं। लाइन बाय लाइन मैं आपको एक्सप्लेन करने वाली हूँ, बहुत मजे से हम लोग समझ जाएंगे। और हाँ, ये जो बच्चों के दिमाग में वर्ल्ड प्रसिद्ध क्वेश्चन रहता है ना कि आखिर गाइटोंडे, गाइटोन, यार मेरे से ना सुबह से गाइटोंडे बोला नहीं जा रहा है, तो उसकी जेब में एक पर्चा आया तो वो आया कहाँ से? ठीक है, इस क्वेश्चन का आंसर ना मैं दूंगी तुम कि वो आया कहाँ से। ठीक, तो बहुत सारे बच्चे होंगे जिन्होंने ये चैप्टर पहले कहीं सुन रखा होगा। अच्छा, है कोई हमारे बीच में ऐसे बच्चे भाई जिन्होंने ये चैप्टर पहले कर रखा है, सुन रखा हो, समझ में ना आया हो? हाँ भाई जल्दी जल्दी बता दो, क्योंकि देखो मेरी तो ताबड़तोड़ जो ट्रेन निकलेगी ना चैप्टर की, मैंने नहीं रुकना बच्चों, फिर क्या मैंने नहीं देखना पीछे, मैंने बस चैप्टर को कहानी की तरह एकदम बोलना शुरू कर देना है। और इतना मजेदार चैप्टर है, ट्रस्ट मी। बट हाँ, ऑल्सो ये क्लास इलेवेंथ को one of the toughest chapter लगता है, जो मेरा लास्ट ईयर का बैच भी था, उन बच्चों को सबसे ज्यादा खतरनाक यही चैप्टर लगता था, वो इससे डरते थे। ठीक है, तो अगर आपने ये चैप्टर नहीं किया है कोई बात नहीं, आज हम करेंगे। अगर आपने ये चैप्टर किया है तो अगर आप यूट्यूब पर जाकर बाकी वीडियोस, जितनी भी दो तीन वीडियो अवेलेबल हैं यूट्यूब पे, ज़्यादा वीडियोस अवेलेबल नहीं है इस चैप्टर की, क्योंकि बहुत लोग नहीं समझाते हैं, बहुत डिफिकल्ट लगता है उनको भी, या बहुत हेक्टिक लगता है ये चैप्टर, जो कि है भी। ठीक है, तो अभी आ, अगर आप कमेंट भी देखोगे ना तो बच्चों ने पता है क्या पूछ रखा है कि वो पेपर उसकी जेब में आया तो आया कहाँ से, यार ये बताओ मेरे को। ठीक है, तो ये चैप्टर बहुत इंटरेस्टिंग है, हम लोग शुरू करते हैं आज की क्लास। मेरी बस एक ही दरख्वास्त रहने वाली है मेरे सारे प्यारे बच्चों से। सबसे पहले तो thank you so much class में आने के लिए, एंड मैं उम्मीद करती हूँ कि आप आगे भी इसी तरह रेगुलरली क्लास में आएंगे। आएंगे कि नहीं? एक बार ही सभी बच्चे बता देंगे आएंगे कि नहीं। ठीक है, एंड ऑल्सो जितने भी बच्चे आ जाते हैं, बस मेरी एक और छोटी सी रिक्वेस्ट है कि प्लीज़ यार क्लास को लाइक और शेयर ज़रूर से कर दिया करो। और ये जो बैच है ताबड़तोड़ बैच, इसमें मेरी बहुत ज़्यादा मेहनत लगी है, बहुत ज़्यादा। ठीक है, एक्चुअली आजकल ना मेरे को प्रॉब्लम हो रही है, प्रॉब्लम हो रही है शॉर्ट ऑफ ब्रेथ। मतलब मैं पढ़ाते पढ़ाते भी तुमने देखा होगा बहुत बार ऐसे करती हूँ, है ना, तो that means वो बोलते बोलते ना सांस आ नहीं पाता है। सो ये मेरे को चेक कराना है डॉक्टर से, अभी टाइम नहीं मिल रहा है। तो मेरी काफ़ी ज़्यादा मेहनत और एनर्जी मैं इस बैच में दे रही हूँ बहुत खुशी से।
ठीक, तो बस मैं ये तुमसे दो चार चीज़ें ही चाहती हूँ। एक ये कि तुम लोग प्लीज़ रेगुलरली क्लास में आना, that would mean a lot to me and तुम्हारा भी फायदा है। दूसरा, प्लीज़ टेलीग्राम ज्वाइन कर लेना, डिस्क्रिप्शन में पहले नंबर पे लिंक है ताकि सारी स्लाइड्स आपको टेलीग्राम पे मिल जाएं, क्योंकि क्वेश्चन आंसर्स भी कराऊंगी। तीसरा कि प्लीज़ क्लास को लाइक और शेयर और कमेंट ज़रूर कर देना जब भी ये क्लास एंड हो, that would mean a lot to me, क्योंकि आपके लाइक और कमेंट से वीडियो यूट्यूब सर्च में आता है और जितना वीडियो यूट्यूब सर्च में आएगा उतना ही अच्छा होगा। चलो तो शुरू करते हैं बेटा जी the adventure. ओए फालतू कोई नहीं बोलेगा चैप्टर को, शुभम पात्र फालतू नहीं बोलना भाई, अच्छा चैप्टर है, अभी करेंगे मजा आएगा। चलो तो Tabadtod batch डे वन, जो बोले सो निहाल, सत श्री अकाल, सब लोग अपने अपने भगवान जी को याद कर लो। शुरू करते हैं बेटा। तो देखो यार, ये जो चैप्टर है ना, ये लिखा किसने है? जयंत नार्लिकर ने। He was a great astrophysicist. He was born on 19 July at Kolhapur in Maharashtra. ठीक है, तो बेसिकली ये आपको थोड़ा सा अबाउट दी ऑथर इन्होंने बता रखा है। प्लीज एंड तक रुकना, तभी ये चैप्टर आपको समझ में आएगा। इन्होंने अपनी पीएचडी को कंप्लीट किया था बेटा 1963 में। इनकी तीन बेटियां हैं और इन्हें पद्म विभूषण अवार्ड भी मिल रखा है 2004 में। ये तो हो गया आपका अबाउट दी ऑथर। अगर आप इस स्टोरी की बात करो ना, तो ये एक साइंस फिक्शन है, यानी कि इस कहानी के अंदर ना थोड़ा थोड़ा सा साइंस भी इन्वॉल्व है, जिससे बच्चों को ये चैप्टर ना कंफ्यूजिंग लगता है। ठीक है, बहुत सारे बच्चों को ये चैप्टर कंफ्यूजिंग लगता है और अगर बेटा आप लोग ढंग से नहीं समझोगे तो आपको भी ये chapter at the end confusing लगेगा, क्योंकि इसमें एक क्वेश्चन है, जिन्होंने नहीं पढ़ा उन्हें लग रहा होगा कि मैम ये कौन से क्वेश्चन की बात कर रही है, मैम बहुत डिफिकल्ट है, तीन से चार बार देखा नहीं समझ आया। बेटा मैं बोल रही हूँ तुम एक बार ही मेरे से पढ़ के देखो, ठीक है, तुम्हें समझ में नहीं आएगा मैं अपना नाम बदलवा लूंगी और बोलो। ठीक है, तो अब प्लीज रुको और समझो, पहले से ही दिमाग में धारणा मत बनाओ कि समझ में नहीं आएगा, वरना वो वैसे भी नहीं आएगा। ठीक है, तो थोड़ा सा रुक जाओ, मैं गारंटी दे रही हूँ तुम्हें समझ में आएगा। ठीक है, बस लेक्चर को सुनो। तो ये ना साइंस फिक्शन है, इसमें साइंस भी इन्वॉल्व है। हमें साइंस की तरफ इतना नहीं जाना मेरी जान, क्यों नहीं जाना हमें साइंस की तरफ? क्योंकि अपन इंग्लिश पढ़ रहे हैं। ठीक है, तो मैं आपको बिल्कुल एग्जैक्ट ये चैप्टर पढ़ाने वाली हूँ। इसमें होता कौन है? देखो, प्रोफेसर गंगाधर पंत गायतोंडे। ठीक है, ये कौन है? ये मेन प्रोटैगनिस्ट हैं चैप्टर के, यही मेन आदमी है, यही मेन किरदार है और इसी के आसपास ना स्टोरी रिवॉल्व करेगी। ठीक, ये चैप्टर सही में इतना इंटरेस्टिंग है कि जब मैं आपके लिए ये चैप्टर प्रिपेयर कर रही थी तो जो मेरे कजिन्स हैं छोटे सिक्स सेवेंथ क्लास के, वो बैठ के मेरे से ये स्टोरी सुन रहे थे, उन्हें इतना इंटरेस्टिंग लग रहा था।
ठीक, तो प्रोफेसर गंगाधर गायतोंडे हैं। अब इनके साथ होता क्या है, मैं ना आपको थोड़ा सा बैकड्रॉप दे देती हूँ ताकि आपको स्टोरी समझ में आए। ये ना अपना लेक्चर डिलीवर करने जा रहे होते हैं और ये अपने ऑलरेडी 999 लेक्चर्स ना डिलीवर कर चुके होते हैं। तो अभी ये जा रहे होते हैं अपना 1000 लेक्चर डिलीवर करने। ठीक है बेटा, लेक्चर किसके बारे में होता है कि अगर बैटल ऑफ पानीपत मराठास जीत लेते तो हमारा इतिहास कैसे होता। ठीक है, अब आपको तो पता है कि अगर हिस्ट्री में, इतिहास में हम लोग कोई भी चीज़ को चेंज कर दे तो पूरी आगे की चीज़ें चेंज हो जाएंगी। यस और नो, जल्दी बताओ, जल्दी बताओ, जल्दी बताओ। अगर आप हिस्ट्री में कोई भी इवेंट चेंज कर दो, लेट्स से अगर मैं बोलूं अगर अंग्रेज आए ही नहीं होते तो हिस्ट्री पूरी अलग हो जाएगी ना हमारी, हमारी हिस्ट्री वो थोड़ी रहेगी जो हम पढ़ते हुए आए हैं। तो गंगाधर पंत भी किस पे लेक्चर डिलीवर करने जा रहे थे कि जो बैटल ऑफ पानीपत हुआ था, अगर वो मराठास जीत जाते, मराठास एक्चुअल में हार गए थे, अगर वो मराठास जीत जाते तो हमारी हिस्ट्री कैसे होती। बट रास्ते में क्या होता है, जब वो प्रिपेयर कर रहे होते हैं तो रास्ते में ही ना उनका एक्सीडेंट हो जाता है ट्रक के साथ और वो ना कोमा में चले जाते हैं। ठीक है, और वो कोमा में चले जाते हैं तो अब वो क्या है, वो तो बेड पे पड़े हुए हैं ऐसे मस्त बेहोश, बट अंदर ही अंदर ना वो एक पैरेलल वर्ल्ड में चले आते हैं। जैसे हम लोगों को सपने आते हैं, सपने आते हैं ना, अब हम तो सो रहे होते हैं, बट सपने में क्या हम सो रहे होते हैं? नहीं, सपने में तो हमें लग रहा होता है ना यही चीज रियल है, राइट और रॉन्ग। लग रहा होता है ना कि अगर हम सपना देख रहे हैं भाई हम तो यहाँ पहुंचे हुए हैं, मम्मी एक बीच थी, हम तो मस्त एंजॉय कर रहे थे, कोई पढ़ाई, सपना देख रहे हैं। तो ऐसे ही जो प्रोफेसर गायतोंडे होते हैं वो एक्सीडेंट के बाद कोमा में है, तो दूसरों के लिए तो वो बेड पे लेटे हैं, बट अंदर ही अंदर वो एक पैरेलल वर्ल्ड में है। तो चैप्टर की पूरी की पूरी शुरुआत ही उनकी पैरेलल वर्ल्ड से हो रही है। आप लोग कंफ्यूज ना हो, इसलिए मैंने आपको थोड़ा सा पहले ही बता दिया। ठीक है बेटा, अब क्या हुआ, उन्होंने अंदर जो वो कॉमा में एक पैरेलल वर्ल्ड, एक दूसरी दुनिया में जी रहे हैं, उन्होंने क्या देखा है ना, कब वो रियल वर्ल्ड में आए, ये सब चीजें हम लोग देखने वाले हैं। ठीक है, चलो तो भाई कॉमा में जाके वो एक स्ट्रेंज से वर्ल्ड में चले जाते हैं। अब हिस्ट्री के अनुसार जो ईस्ट इंडिया कंपनी थी, that was wound up just after the event of 1857। The events had taken a different course after the Battle of Panipat. यानी कि बैटल ऑफ पानीपत इतिहास में एक बहुत ही मेजर रोल प्ले करता है। अगर बैटल ऑफ पानीपत में मराठा जीत गए होते तो आज को हमारा इतिहास बच्चों कुछ और ही होता, राइट। तो ये सारी चीजें हम लोग देखने वाले हैं। यहाँ से हमारा चैप्टर शुरू हो रहा है। जैसे कि मैंने आपको बाकी के चैप्टर्स पढ़ाए हैं, डिस्कवरिंग ट्यूट पढ़ाया है, we are not afraid to die पढ़ाया है, बिल्कुल वैसे ही मैं ये चैप्टर पढ़ाने वाली हूँ। ये जो येलो बॉक्स है ये क्या है मैम? ये येलो बॉक्स में ना जो ऊपर लाइंस लिखी हैं ये उसकी एक्सप्लेनेशन है।
ठीक है, तो आप लोगों से मेरी हाथ जोड़ के दरख्वास्त है कि प्लीज आप लोग अपनी एनसीईआरटी की किताबें अपने सामने खोल लीजिए, ताकि मैं जिस भी लाइन पे पढ़ाऊं, ये आपकी एनसीईआरटी की लाइंस लिखी हुई हैं, ठीक है, और एनसीईआरटी की लाइंस के नीचे बेटा आपकी एक्सप्लेनेशन लिखी हुई है। तो मैं आपको लाइन बाय लाइन तो पढ़ाऊंगी, पर मैं लाइन रीड नहीं करूंगी क्योंकि that's gonna take a lot of time. जैसे कि हमने we are not afraid to die में पढ़ा, कि पढ़ाऊंगी मैं एक एक लाइन, स्किप नहीं करूंगी कुछ भी एनसीईआरटी का, बट उसकी एक्सप्लेनेशन दूंगी। ठीक है, चलो शुरू करते हैं। तो बेटा चैप्टर की शुरुआत होती है एक ट्रेन के साथ, ठीक है, द जिजमाता एक्सप्रेस ट्रेन, जो कि पुणे से बॉम्बे जाती है। अब क्या हो रहा था एक्चुअली, ये कोमा में पहुंच चुके हैं, जो हमारे प्रोफेसर गायतोंडे हैं ना बेटा, ये ऑलरेडी कोमा में है अभी, ठीक है, और ये देख रहे हैं कि ये मैं कौन सी दुनिया में आ गया, ये मैं कौन से वर्ल्ड में आ गया हूँ यहाँ पर। और वो बोलते हैं यार यहाँ तो मेरा घर भी नहीं है पुणे में। तो वो क्या कर रहे हैं, पुणे से बॉम्बे जा रहे हैं, ठीक है, बॉम्बे में उनका बेटा रहता है रियल वर्ल्ड में, बट वो तो क्या है सपने में है ना, कोमा में। तो वो क्या कर रहे हैं कि पुणे से बॉम्बे जा रहे हैं अब। तो अब ये जो ट्रेन है जिजमाता एक्सप्रेस बड़ी तेजी से जा रही है, बड़ी रफ्तार से ये ट्रेन जा रही है, ठीक है। अब पुणे के बाहर ट्रेन से वो क्या देख रहे हैं, कोई भी फैक्ट्रीज नहीं है, कोई भी बिल्डिंग्स नहीं है, कोई भी इंडस्ट्रीज नहीं है, ठीक है। अब 40 मिनट के बाद ट्रेन लोनावला पहुंचती है। याद रखना ये सब रियलिटी में नहीं हो रहा है, ये सब एक तरीके से उनके दिमाग में हो रहा है, पैरेलल वर्ल्ड में हो रहा है, ठीक है बेटा, ओके। तो अब क्या हो रहा है, लोनावला पहुंचती हैं। The hilly part of this journey after Lonavala was known to him, यानी कि उन्हें पता था कि लोनावला के बाद कैसा रास्ता होने वाला है, कैसा हिली रीजन होने वाला है, उन्हें पता था, उन्होंने रियल वर्ल्ड में तो देख रखा था ना। तो उनके अकॉर्डिंग अभी वो कहाँ है, एक अलग दुनिया में पहुंच गए हैं और वो फिगर आउट करने की कोशिश कर रहे हैं कि भाई ये मैं कहाँ आ गया, ठीक है। अब आगे क्या हुआ बेटा देखो, अब मीन टाइम में मिस्टर गायतोंडे जो हैं, जो ट्रेन है हमारी वो कहाँ रुकती है, कजरत, यानी कि एक स्टेशन है करजत, सॉरी करजत करके, जहां पर ट्रेन बहुत ही थोड़े से, बहुत ही शॉर्ट ड्यूरेशन के लिए बच्चों रुकती है और उसके बाद फिर तेजी से आगे बढ़ना शुरू करती है। याद रखना हमारे जो प्रोफेसर गायतोंडे हैं वो कहाँ जा रहे हैं, बॉम्बे जा रहे हैं, पुणे से बॉम्बे जा रहे हैं, ठीक है। एंड अब तेज तेज आवाज करते हुए, रॉर मतलब जो ट्रेन है वो तेजी से आवाज करते हुए कल्याण से होते हुए आगे की तरफ जा रही है। अब मीन टाइम में जो गायतोंडे हैं वो बैठकर डिसाइड कर रहे हैं कि मैं बॉम्बे पहुंच के और क्या-क्या करूंगा, ठीक है, कि मैं यहाँ कहीं अलग सी जगह पर तो आ गया हूँ, तो अब मुझे बॉम्बे पहुंच के करना क्या है। उन्हें इस बात की रियलाइजेशन है कि वो रियलिटी में नहीं है, उन्हें ये लग रहा है कि वो किसी और वर्ल्ड में किसी और जगह पे पहुंच गए हैं अपने एक्सीडेंट के बाद, ठीक है बेटा, इतना समझ में आ रहा है? देखो मुझे यस मैम नो मैम बताते रहना, ठीक है।
हाँ, तो यहाँ पर क्या बात हो रही है? यहाँ पर बात हो रही है कि गायतोंडे सोच रहा है ठीक है यार मैं ना बॉम्बे जाकर ये ये सारी चीज़ें करूँगा। वो ये भी रियलाइज़ करता है कि ये सारी चीज़ें तो मुझे पहले ही सोच लेनी चाहिए थी, मैं तो एक हिस्टोरियन हूँ। तो यहाँ से हमें पता चलता है कि जो हमारे प्रोफेसर गायतोंडे हैं बेटा वो कौन है? वो एक हिस्टोरियन है, ठीक है। इसलिए इस चैप्टर में अब हिस्ट्री भी थोड़ी सी इंक्लूडेड है, ठीक। अब क्या हो रहा है देखो आगे, अब वो सोचते हैं कि मैं पहले लाइब्रेरी जाऊंगा, वहां पर जाकर ना मैं हिस्ट्री की बुक्स पढ़ूंगा, क्योंकि यही सबसे अच्छा तरीका होता है जानने के लिए कि हम कहाँ हैं। आप सोच लो कि मैं गायतोंडे हूँ, ठीक है, मैं क्या सोच रही हूँ, मैं बोल रही हूँ यार पता नहीं मैं तो एक अजीब से वर्ल्ड में आ गई हूँ, बट मैं ना एक काम करती हूँ, यहाँ की ना हिस्ट्री की बुक पढ़ लेती हूँ, तब मेरे को समझ में आ जाएगा कि यहाँ पर क्या क्या हुआ था और क्या चल रहा है। अगर अब किसी को भी भारत को समझना है तो वो क्या करेगा, भारत का इतिहास पढ़ेगा ना कि अंग्रेज आए, रूल हुआ, फलाना हुआ, फिर पार्टीशन हुआ, फिर कहीं जाकर भारत बना, समझ रहे हो ना। तो वो भी क्या सोच रहा है कि मैं पहले बॉम्बे पहुंचता हूँ, वहां जाकर मैं क्या करूंगा, एक लाइब्रेरी में जाऊंगा और मैं हिस्ट्री की बुक पढ़ूंगा ताकि मुझे पता चल जाए कि how the present condition was reached, कि ये जो मैं आज देख रहा हूँ ये यहाँ तक अपन पहुंचे कैसे, ठीक है, समझ में आया। वो ये भी प्लान करता है कि मैं वापस पुणे आऊंगा। He also planned to finally return to Pune. He wanted to have a long discussion with Rajendra Deshpande. He would surely help Mr. Gaitonde in understanding what had happened. तो ये जो है ना राजेंद्र देशपांडे, ठीक है, ये कहाँ है, ये पुणे में है। अभी ये कॉमा से उठेंगे तो हम देखेंगे चैप्टर के अंदर, इनके दोस्त भी हैं ये, ठीक है। तो ये बोल रहा है कि मैं वापस पुणे आऊंगा और पुणे में आकर ना मैं राजेंद्र के साथ बैठूंगा और डिस्कशन करूंगा कि यार मेरे को ना ऐसा ऐसा वर्ल्ड देखने मिला, बट अभी के लिए मैं बॉम्बे जाता हूँ और वहाँ की लाइब्रेरी में देखता हूँ। और ये सब कहाँ हो रहा है, उनके दिमाग के अंदर, ठीक है, समझ में आया, क्लियर। बेटा शिवम ये तो आपको ढूंढना है ना, पैराग्राफ कहाँ है बेटा, शुरू में ही है पैराग्राफ कि he would go to a big library and browse, मतलब क्या होता है कि वो लाइब्रेरी में जाके हिस्ट्री बुक्स को देखेंगे, छाटेंगे, इससे उन्हें पता चल जाएगा कि वो अभी कैसे पहुंचे, यहाँ तक वो कैसे पहुंचे। और उसके बाद वो दोबारा पुणे आएंगे और उसके बाद राजेंद्र देशपांडे से बात करेंगे, राजेंद्र देशपांडे उनकी हेल्प करेंगे ये जानने में कि हाँ भाई ये सिचुएशन कैसे मिली, ठीक है। अब आगे क्या हुआ देखो बेटा, शुरू शुरू में ही मिलेगा शिवम, शुरू शुरू में ही है ये पैराग्राफ, अभी चैप्टर शुरू ही किया हमने। अब ये क्या हुआ बच्चों, he made this plan on the assumption that Mr. Rajendra Deshpande was alive and living in Pune. The train stopped just after a long tunnel. के बाद क्या होता है, एक बड़ी सी सुरंग के बाद ट्रेन हमारी रुक जाती है। अब ट्रेन एक छोटे से स्टेशन पे रुकती है जिसका नाम होता है सरहद, ठीक है। ये सब कहाँ हो रहा है, उनके दिमाग के अंदर। तो ट्रेन एक स्टेशन पे रुकती है जिसका नाम होता है Sarhad. An Anglo Indian official entered the compartment of the train and he started checking tickets of the passengers. तो क्या होता है बेटा, एक एंग्लो इंडियन यूनिफॉर्म में होता है एक ऑफिसर अंदर आता है और सबकी टिकट्स चेक करने लगता है, ठीक है। अब आगे क्या होता है बच्चे party, Khan Sahib said that from this point of Britain had started. He asked if Mr. Gaitonde was going to Bombay for the first time. तो ये खान साहिब कौन है? उनके सामने वाली सीट पे बैठे होते हैं और ये उनको बताते हैं कि भाई यहाँ से ना ब्रिटिश राज शुरू हो रहा है, यानी कि वो जिस पैरेलल वर्ल्ड में पहुंच गए हैं ना बेटा, वहां पे अंग्रेज हम पे रूल नहीं करते, अंग्रेज केवल बॉम्बे पे रूल करते हैं। समझ रहे हो क्या था एक्चुअल में कि अंग्रेजों ने तो पूरे भारत पे ही अपना कब्जा कर रखा था, बट उनके पैरेलल वर्ल्ड में, उनके पैरेलल वर्ल्ड में आप सिर्फ इतना याद रखना कि वो लेक्चर देने जा रहे थे। किस चीज पे लेक्चर देने जा रहे थे एक्सीडेंट से पहले? कि बैटल ऑफ पानीपत में मराठास जीत। इस चीज पे लेक्चर देने जा रहे थे कि अगर जीते होते तो क्या होता। एक्चुअल में रियलिटी में तो वो हार गए थे मराठास, बट अगर जीते होते तो क्या होता, ठीक है। और यही चीज उनके दिमाग में चल रही है। आप ये मान लो, आप ये मान लो कि मैं आज अपनी क्लास में एक लेक्चर देने आ रही हूँ कि अगर Taniya Sharma ने अपना चैनल नहीं खोला होता तो क्या होता, ठीक है। And all of a sudden मैं कहाँ हूँ, मैं सपने में हूँ और मेरे सपने में वही चल रहा है कि मैंने चैनल नहीं खोला, यानी कि जो हम सोच रहे हैं वही हमारे सपने में रियलिटी में चल रहा है। तो वैसे ही जो मिस्टर गायतोंडे अपना लेक्चर देने जा रहे थे कि भाई अगर मराठास जीत जाते तो क्या होता, तो अब ये उसी रियलिटी में पहुंच गए हैं जहां पर मराठास जीते हुए हैं। उनके दिमाग में वही सब चल रहा है जो वो भाषण में बोलने वाले थे, ठीक है। तो उनके अनुसार उनके उस पैरेलल वर्ल्ड में जो ब्रिटिशर्स हैं उनका पूरी इंडिया पे रूल नहीं है, सिर्फ बॉम्बे पे रूल है। इतना समझ में आया सभी को? ठीक है बेटा। महिमा ऑफिसर्स, ऑफिसर्स है ना। तो अब क्या हुआ, उन्हें बताया जाता है कि भाई इस, इस पॉइंट से ना, ये सरहद स्टेशन के आगे से ना जो ब्रिटिश राज है वो यहाँ से शुरू हो जाता है। और वो गायतोंडे को ये भी बोलते हैं कि तुम ना बॉम्बे शायद पहली बार जा रहे हो। तो गायतोंडे उन्हें बोलता है हाँ मैं पहली बार ही जा रहा हूँ, क्योंकि इससे पहले वो कभी भी यहाँ पैरेलल वर्ल्ड के बॉम्बे में तो कभी नहीं आया होता है ना। पैरेलल वर्ल्ड के बॉम्बे में तो बेटा वो पहली बार ही जा रहा होता है, राइट। अब आगे क्या हुआ, Gangadhar Pant is the name of Mister Gaitonde only. He asked Khan Sahib how will he go to Peshawar, Peshawar. तो अब वो खान साहिब से पूछते हैं कि पेशवर कैसे जाएंगे, ठीक है, कि आप जो पेशवर जा रहे हो आप कैसे जाओगे। अब आगे क्या होता है, खान साहिब रिप्लाई करते हैं कि ये जो ट्रेन है ये विक्टोरिया टर्मिनस तक जाएगी, मैं वहां पर उतर जाऊंगा, मैं वहां से एक दोबारा एक ट्रेन पकड़ूंगा, ठीक है बेटा, जिसका क्या नाम होगा, फ्रंटियर मेल, जो कि मुझे बॉम्बे सेंट्रल स्टेशन से मिलेगी। एंड मिस्टर गायतोंडे पूछते हैं कि वो ट्रेन कहाँ तक जाएगी, तो खान साहब बोलते हैं वो दिल्ली तक जाएगी, फिर लाहौर जाएगी और फाइनली मैं पेशावर पहुंच जाऊंगा। बहुत ही लंबी जर्नी है, मैं वहां पर दो दिन बाद पहुंचूंगा। तो गायतोंडे क्या कर रहे हैं, खान साहिब से बात कर रहे हैं। क्लियर हो गया?
ठीक है, कम्युनिकेशन कर रहा है कि भाई आप पेशावर कब तक पहुंचोगे, कैसे जाओगे? तो वो बोलते हैं भाई मैं बॉम्बे जाऊंगा, बॉम्बे से मैं दिल्ली जाऊंगा, दिल्ली से मैं लाहौर जाऊंगा, लाहौर से मैं पेशावर जाऊंगा और ऐसे करके मैं दो दिन बाद कहीं वहां पर पहुंचूंगा। ठीक है, अब आगे क्या हुआ बेटा देखो, उसके बाद जो खान साहिब है वो अपने बिजनेस के बारे में बताते हैं और गंगाधर क्या करते हैं, गंगाधर एक अच्छे लिसनर होते हैं, वो ध्यान से बैठ के you know सुन रहे होते हैं कि हाँ ये खान साहिब मुझे क्या क्या बता रहे हैं। अब इस तरीके से जिस तरीके से खान साहिब बता रहे होते हैं तो गायटोंडे को ना थोड़ा सा आइडिया लग जाता है कि यहाँ की लाइफ कैसी है, कि ये वाले भारत की जिंदगी कैसी है। उसे ये तो रियलाइजेशन था कि वो कहीं और आ गया है, बट उसे ये नहीं पता था कि वो अपने दिमाग के अंदर ही कहीं पैरेलल वर्ल्ड में ट्रैवल कर रहा है। तो लग रहा था उसका एक्सीडेंट हुआ, अब वो सीधा कॉमा से बाहर आया है और वो कहीं और आ गया है, है ना, वो कहीं वर्ल्ड में पीछे आ गया, कोई टाइम मशीन में बैठ के कहीं और आ गया, उसको ऐसा लग रहा है। तो वो अब फाइंड आउट कर रहा है कि ये वाला इंडिया कैसा है। तो खान साहब की बातों से वो थोड़ा आइडिया लगाने की कोशिश कर रहा है कि ये मैं जिस सदी में आ गया हूँ, ये मैं जिस भारत में आ गया हूँ, ये कैसा। बेटा खान साहिब ट्रेन में बैठे हुए थे, ट्रेन में ऐसे कोई रैंडम पैसेंजर है, ठीक है। अब आगे क्या हुआ बेटा, अब उसे रियलाइज होता है कि यार ये लाइफ तो बहुत डिफरेंट है, जो हमारा इतिहास है, जो हमारे रियल वर्ल्ड का इतिहास है, उससे तो ये वाली लाइफ बहुत ज़्यादा डिफरेंट है। अब जो ट्रेन है बच्चों वो बॉम्बे पहुंच चुकी थी और बॉम्बे के सब अर्बन, सब अर्बन मतलब क्या होता है, रेजिडेंशियल एरियाज, ठीक है, जो भी रेजिडेंशियल एरिया होते हैं जहाँ घर वर बने होते हैं, तो बॉम्बे ना वहाँ, बॉम्बे वाली जो ट्रेन है वो वहां से पास कर रही थी, यानी कि ट्रेन बेटा बॉम्बे पहुंच चुकी है। अब क्या हुआ, जो लोकल ट्रेन थी वो भी चल रही थी। अब बॉम्बे में तो आपको पता है कि लोकल ट्रेन भी चलती हैं, राइट, तो बॉम्बे में लोकल ट्रेन भी चल रही थी। जो कोचेस थे इस ट्रेन के वो ब्लू कलर के थे एंड उन कोचेस के ऊपर बेटा क्या लिखा था, जी बी एम आर, ठीक है, क्या लिखा था, जी बी एम आर। अब ये जी बी एम आर क्या है बेटा, ग्रेटर बॉम्बे मेट्रोपॉलिटन रेलवे, ये लिखा हुआ था उन ट्रेन के कोचेस के ऊपर। क्लियर है? सारे बच्चे मुझे बताएंगे क्या यहां तक समझ में आया? देखो मेरी जान, मेरे को रश नहीं करना, मेरे को चाहिए कि ये चैप्टर एक एक बच्चे को समझ में आए, ठीक है। जीबीएमआर क्या है? जीबीएमआर है ग्रेटर बॉम्बे मेट्रोपॉलिटन रेलवे, जो उन जो कोचेज है ट्रेन के उनके ऊपर लिखा हुआ था, ठीक है। हाँ, अब आगे क्या हुआ, तो ये किसने बताया, ये खान साहिब भी बता रहे हैं उसको, क्योंकि गायतोंडे को तो कुछ नॉलेज है नहीं इस इंडिया के बारे में, तो जितना भी बता रहे हैं वो खान साहिब भी उसको बता रहे हैं। See the tiny Union Jack, Union Jack क्या है, नेशनल फ्लैग ऑफ इंग्लैंड, ठीक है बेटा। यूनियन जैक का मतलब क्या है यहाँ पर, national flag of Indian, oh national flag of England, sorry, ठीक है। Painted on each carriage, carriage क्या होता है, ट्रेन के कंपार्टमेंट। तो वो बोल रहे हैं कि वो देख रहे हो वो छोटा सा जो फ्लैग वहां पर दिख रहा है वो इंग्लैंड का है।
ठीक है, तो वो बोलते हैं कि ये जो स्मॉल नेशनल फ्लैग है इंग्लैंड का, वो लोकल ट्रेन जो है बॉम्बे की, उसके हर कोच पे पेंट कर रखा है और उस पे जी बी एम आर लिख रखा है। ये पो-, ये पोलाइट रिमाइंडर है किसका, कि हम उस एरिया में हैं तो ये इंग्लैंड के लोग रूल कर रहे हैं। समझ में आया कि केवल बॉम्बे ही एक ऐसा एरिया था उनके पैरेलल वर्ल्ड में जो रूल कर रहे थे। तो वो बोलते हैं कि यही ट्रेन के डब्बे देखकर तुम समझ जाओ, ये झंडों को देखकर तुम समझ जाओ कि हम उस एरिया में हैं जिस एरिया को इंग्लैंड वाले लोग रूल कर रहे हैं। ठीक, अब क्या हो रहा है बेटा, speed of the train started reducing after Dadar. तो स्टेशन आता है दादर, और उसके बाद जो स्पीड है ना, और उसके बाद जो स्पीड है वो क्या हो रही है, अब धीरे धीरे स्लो होना शुरू हो रही है। जो ट्रेन है वो अपने लास्ट स्टेशन पे रुक जाती है, विक्टोरिया टर्मिनस उसका लास्ट स्टेशन होता है, वहां रुक जाती है। अब ये जो स्टेशन होता है ना बच्चों, ये बहुत ही नीट एंड क्लीन होता है, बहुत ही साफ सुथरा होता है। तो फाइनली बेटा अभी तक हमने क्या पढ़ा, अभी तक हमने पढ़ा कि भाई जो प्रोफेसर गायतोंडे हैं वो अपने पैरेलल वर्ल्ड में हैं और वो पुणे से बॉम्बे आ रहे हैं। जब वो पुणे से बॉम्बे आ रहे हैं तो वो देख रहे हैं बाहर रास्ते में कि ना तो बड़ी-बड़ी फैक्ट्रीज हैं, ना ही घर है, ना ही इंडस्ट्रीज है, ना कुछ है, कुछ भी नहीं है, है ना। उसके बाद वो आगे बॉम्बे में एंटर करते हैं और उन्हें पता चलता है कि ये जो एरिया है इस पे किसका रूल है, इनका, ये जो, अ, अंग्रेज लोग हैं इनका रूल है इस एरिया पे, पर बाकी किसी भारत के हिस्से पे इनका रूल नहीं है। इतना समझ में आया? वॉइस स्लो आ रही है। हो गया बेटा? मानवी उपाध्याय मैम आज मेरा ब्रेकअप हो गया। बेटा ब्रेकअप तो बाद में भी सुलट लेगा, पर the adventure चैप्टर बाद में समझ नहीं है ना बेटा। लाइफ में प्रायोरिटीज बहुत मैटर करती है, समझ रहे हो आप कि ब्रेकअप हो गया वो तो that is very sad, but then at the same time this chapter is very important. Right now your priority should be this chapter the adventure, and with your breakup we deal later, okay? चलो, तो इतना हमें समझ में आ गया कि भाई ये जो अभी आवाज सही है मेरी, माइक यार मैंने ऊपर लगा लिया अभी थोड़ा। तो जो विक्टोरिया टर्मिनस स्टेशन था बेटा, ये एकदम नीट क्लीन एकदम साफ सुथरा स्टेशन इन्होंने बना रखा है। Got it. अब आगे क्या हुआ बेटा, अब वो निकल के आ रहा है स्टेशन से बाहर और वो देख रहा है। अब तुम सोचो, मुझे सपने में ये तो नहीं पता होता ना कि मैं सपने में हूँ। भाई कोई यहाँ पर ऐसा है जिसको सपने में पता होता हो कि वो सपने में है? बताओ। अगर आपके सपने में ये आ रहा है आप नानी के घर पर हो, तो आप नानी के घर पर हो, आपको ये थोड़ी पता होता है कि मैं सपने में नानी के घर पर हूं, समझ रहे हो? तो अगर आपको लग रहा है कि भाई मैं नानी के घर पे रसगुल्ले खा रहा हूं, दैट मीन्स आप खा रहे हो। तो वैसे ही तो वैसे ही बेटा यहाँ पर जब वो स्टेशन से बाहर आया तो वो वही है, उसके लिए वही रियल, रियलिटी है, उसका वही पैरेलल वर्ल्ड चल रहा है, ठीक है। अब वो स्टेशन से बाहर आकर क्या देख रहा है कि भाई most of the officials at the railway station were either Anglo Indians और पारसीज, ठीक। These were some officials of Britain also, के भाई बहुत सारे ऑफिसर्स हैं, अब कुछ उसमें इंडियंस भी हैं, कुछ पारसीज भी हैं और कुछ उसमें जो ब्रिटेन के ऑफिसर्स हैं वो भी हैं। अब जब गंगाधर पंत बाहर आता है विक्टोरिया टर्मिनस रेलवे स्टेशन, तो उसे ना एक बड़ी विशाल सी, बड़ी इंप्रेसिव सी बिल्डिंग दिखाई देती है बेटा, ठीक है। इम्पोजिंग मतलब यहाँ ब्रैकेट में इंपॉर्टेंट वर्ड्स भी लिखे हुए हैं कि बहुत ही इंप्रेसिव सी उसे बिल्डिंग्स दिखाई देती है और उस पे ना लेटर लिखे होते हैं, उस पे ना कुछ शब्द लिखे होते हैं, ठीक है। प्रोक्लेम्ड मतलब जिससे अनाउंस हो रहा होता है। क्या अनाउंस हो रहा होता है बेटा? उसका नाम। और नाम क्या है? जिन लोगों को नहीं पता, जो लोग बॉम्बे पहली बार आए हैं, तो निकलते ही स्टेशन से एक बहुत बड़ी बिल्डिंग है और उस बिल्डिंग पे बेटा कुछ नाम लिख रखा है, ठीक है। नाम क्या लिखा हुआ है? East India House, headquarters of the East India Company. समझ में आया? अब ईस्ट इंडिया कंपनी तो आप लोग पहचान गए होगे ना। तो East India House, headquarters of the East India Company, ये नाम उस पर लिख रखा होता है इस प्रकार से, यानी कि ये मेन ऑफिस होता है ईस्ट इंडिया कंपनी का। जैसे ही वो स्टेशन से बाहर आता है उसे एक बहुत बड़ी सी बिल्डिंग दिखाई देती है और उस बहुत बड़ी सी बिल्डिंग पे ये नाम लिखा होता है। क्लियर एवरीवन? भाई एक बार यार बता दो प्लीज यार, मैं बहुत मन से आई थी पढ़ाने पर तुम लोग अपनी बातों में लगे हुए हो यार, ये तो उम्मीद नहीं थी मुझे class 11 तुम बच्चों से। हाँ ये उम्मीद नहीं थी बेटा मेरे को, अच्छी उम्मीदें थी मेरे को। चलो आगे देखो भाई, अब जब उसने देखा ठीक है ये सब लिखा हुआ है, तो prepared as he was for many shocks, वो बहुत सारे शॉक्स के लिए, बहुत सारे सरप्राइजेस के लिए ना पहले से अपने दिमाग में प्रिपेयर्ड था कि भाई मैं किसी अनोखी सी दुनिया में, एक अलग सी जो मेरी रियलिटी से अलग दुनिया है ना, मैं वहां पे पहुंच तो चुका हूँ और यहाँ पर ना मुझे तरीके तरीके के अलग अलग सरप्राइज, तरीके तरीके के अलग अलग झटके, शॉक भी लगेंगे, ठीक है। तो प्रोफेसर गायतोंडे ने पर ये नहीं एक्सपेक्ट किया होता कि ऐसा भी होगा। जो ईस्ट इंडिया कंपनी है वो तो बंद हो गई थी shortly after the events of 1857, at least that is what history book said. यहाँ पर क्या बोला गया है कि हिस्ट्री बुक में तो यही लिखा था कि 1857 के इवेंट्स के बाद जो ईस्ट इंडिया कंपनी है वो बंद हो गई, बट ये तो अभी भी यहाँ पर है और केवल खड़ी नहीं हुई बट फ्लरिश कर रही है, यानी कि काम चल रहा है, ग्रो कर रही है, बढ़िया तरीके से चल रही है ईस्ट इंडिया कंपनी। यानी कि हिस्ट्री में कुछ तो अलग हुआ है 1857 से पहले, समझ रहे हो। अब रियल वर्ल्ड में बेटा 1857 के बाद ईस्ट इंडिया कंपनी बंद हो गई थी, ये बोल रहा है ये।
बट ये बोल रहा है कि अभी तो मैं देख रहा हूँ कि ये ईस्ट इंडिया कंपनी तो यहीं पर है, उसके पैरेलल वर्ल्ड में पूरा हिस्ट्री अलग है। तो वो बोल रहा है ज़रूर यहाँ की जो इतिहास है ना वो चेंज हुआ, यहाँ की हिस्ट्री चेंज हुई, यहाँ का कुछ तो एक ऐसी घटना है ऐतिहासिक जो चेंज हुई है, जिसकी वजह से पूरा का पूरा इतिहास अभी तक का चेंज हो गया। समझ में आया गाइस? हाँ बेटा हितेशी, यस, ठीक है। तो how and when had it happened, वो बोल रहा है कि ये हिस्ट्री चेंज हुई कैसे, है ना, ये इतिहास चेंज हुआ कैसे, क्योंकि जो हमें हिस्ट्री पता है और जो प्रोफेसर गायतोंडे के दिमाग में चल रही है, कोई तो वो पॉइंट होगा ना जहाँ पे हिस्ट्री चेंज हो गई। तो वो बोल रहा है कि मुझे वो पॉइंट ढूंढना है कि ये आखिर हिस्ट्री चेंज हुई तो हुई कैसे। तो यहीं पर बेटा इसकी एक्सप्लेनेशन ही लिखी है जो मैंने अभी आपको बताया कि प्रोफेसर गायतोंडे ने ये एक्सपेक्ट नहीं किया था, क्योंकि जो हिस्ट्री की बुक्स थी रियल वर्ल्ड में उसके अनुसार ईस्ट इंडिया कंपनी यानी कि जो ब्रिटिशर्स की कंपनी थी वो 1857 में बंद हो गई थी। बट वो अभी क्या देख रहे हैं उनके पैरेलल वर्ल्ड में कि वो कंपनी यहीं पर है, तो उन्हें अब इसके बारे में खोजना था कि भाई आखिर ये अगर हुआ तो ये हुआ कैसे और हाउ इज दिस पॉसिबल। ठीक है बेटा, अब आगे क्या होता है देखो, अब वो रोड पे चल रहे होते हैं तो जैसे ही वो हॉर्न बाय रोड पे चलते हैं उन्हें अलग अलग शॉप्स और अलग अलग ऑफिस बिल्डिंग्स दिखने लग जाती हैं। वो एक भी हैंडलूम यानी कि जो सामान हाथ से बनता है ना, उस चीज़ की कोई भी शॉप उन्हें नहीं दिखाई देती है। उन्हें ऐसा लगता है कि वो बाहर किसी फॉरेन देश में आ गए हैं। बिल्कुल अंग्रेजों ने बॉम्बे को इसी प्रकार से डिजाइन कर रखा होता है अपने फॉरेन कंट्रीज की तरह। ठीक है, तो अभी क्या होता है, उन्हें बहुत सारे ऑफिसेज दिखते हैं, बहुत सारे स्टोर्स दिखते हैं, बहुत सारे बिल्डिंग्स दिखते हैं जिनके ब्रिटिश नाम होते हैं। ठीक है, जिनके क्या होते हैं, भारतीय नाम नहीं होते, जिनके ब्रिटिश नाम होते हैं। ऐसा लगता है कि वो कहीं इंग्लैंड के मेन टाउन या मेन रोड पर आ गए हों, कि वो बॉम्बे पे नहीं बल्कि इंग्लैंड के रोड पे वॉक कर रहे हैं, उन्हें ऐसा फील होता है क्योंकि सारी की सारी शॉप्स, डिजाइन जो ब्रिटिशर्स हैं उन्होंने अपने तरीके से करवा रखा होता है। अब आगे क्या होता है देखो, He turned right from the home street and then entered into a Forbes building. अब क्या होता है बच्चों, ये स्ट्रीट का नाम है, तो वो एक स्ट्रीट से राइट टर्न लेते हैं और एक बड़ी सी बिल्डिंग होती है फॉर्ब्स की, उसमें घुस जाते हैं। अब वहां पे एक रिसेप्शनिस्ट बैठी होती है, was a lady for England only, और वो क्या बोलते हैं रिसेप्शनिस्ट कि उन्हें विनय गायतोंडे से मिलना है, ये उनका बेटा है। तो रियल वर्ल्ड में मिस्टर विनय गायतोंडे इस कंपनी में काम करते हैं, बट ये अपने पैरेलल वर्ल्ड में जाकर अपने बेटे को ढूंढने की कोशिश कर रहे हैं। ठीक है बेटा, मैम फादर टू सन नहीं, हाँ बेटा कल ही तो आपको मोहिनी मैंने टाइम टेबल दिया है बेटा, अभी टाइम टेबल के अकॉर्डिंग होगी ना फादर टू सन। आज का टाइम टेबल दिया है ना मेरी जान, मैंने आपको कल ही दिया है चैनल। ठीक है।
तो अभी क्या हो रहा है यहाँ पर, अभी वो बोल रहे हैं कि भाई मुझे ना विनय गायतोंडे से मिलना है। तो वो लेडी रिसेप्शनिस्ट जो है वो अपनी लिस्ट में सर्च करती है, एम्प्लॉयज़ की लिस्ट सर्च करती है कि कोई विनय गायतोंडे है क्या अपने भी, ठीक है, और उसे वो नाम कहीं पर भी नहीं मिलता। वो बोलती है कि नहीं सर, विनय गायतोंडे तो अपने पे है ही नहीं, है ना, ये नहीं मिलेगा आपको यहाँ पर। तो प्रोफेसर गायतोंडे को बताती है कि mister Vinay Gaitonde did not work in any of our branches, कि हमारी किसी भी ब्रांच में यहाँ पे विनय गायतोंडे नाम का कोई भी लड़का काम करता ही नहीं है। तो वो ये भी एडवाइस करती है to confirm if mister Vinay Gaitonde really work there, कि सर आप श्योर हो कि वो यही काम करता है, क्योंकि मेरे अकॉर्डिंग तो वो यहाँ काम नहीं करता है। तो this information was not unexpected, ऐसा नहीं था कि ये अनएक्सपेक्टेड था, उन्हें झटका लगा, उन्हें पता था कि शायद पूरा हिस्ट्री अलग है तो ये चीज़ भी अलग है कि मैं एक अलग ही दुनिया में आ गया हूँ। तो professor Gaitonde was dead for this world. कहने का क्या मतलब है कि वो जिस दुनिया में आ गए हैं वहां पर प्रोफेसर गायतोंडे है ही, है ना, यानी कि वो अपने समय से बहुत पहले आ चुके हैं, ये उनके दिमाग में चल रहा था। There was no guarantee that his son would still be alive. लग रहा है कि अगर मैं ही एग्जिस्ट नहीं करता इस दुनिया के लिए तो इस दुनिया में मेरे को मेरा बेटा कैसे ही मिलेगा, यानी कि इस वर्ल्ड में तो मुझे मेरा बेटा मिलेगा ही नहीं ना विनय गायतोंडे, क्योंकि मैं तो खुद ही नहीं हूँ यहाँ पर। तो his son might not have been born at this time. भाई अभी तो ऑब्वियसली मैं बहुत पीछे आ गया हूँ, तो ना तो मेरा बच्चा पैदा हुआ है और ना ही वो मुझे यहाँ पर मिलेगा, तो मुझे उसको ढूंढकर कोई भी फायदा। बेटा शिवम धालिया अभी सारा पैरेलल वर्ल्ड ही चल रहा है, वो रियल वर्ल्ड में आया ही नहीं है, ठीक है। ये मैं आपको सारे उसके पैरेलल वर्ल्ड की बातें बता रही हूँ, वो कॉमा में पड़ा हुआ है, आप रियल वर्ल्ड को छोड़ दो अभी, ठीक है बेटा, रियल वर्ल्ड को आप छोड़ दीजिए, रियल वर्ल्ड में वो है ही नहीं, वो पैरेलल वर्ल्ड में ही है, वो कॉमा में पड़ा हुआ है और अंदर ही अंदर वो एक अलग दुनिया में पहुंच गया है और उस अलग दुनिया में क्या हो रहा है वो हम पढ़ रहे हैं, ठीक है। अगर आप बच्चे ढंग से सुन रहे हो तो आपको कोई दिक्कत नहीं आएगी, अगर आपका ध्यान बार बार इधर उधर जा रहा है तो फिर बेटा मेरी गारंटी नहीं है, ठीक है। ये सारी चीजें बेटा उसकी पैरेलल वर्ल्ड में चल रही है। मैं एक बार ही आपको फटाफट से बता देती हूँ ताकि आपको कंफ्यूजन ना हो। हुआ ये है भाई, वो अभी कॉमा में ही है, ठीक है। वो ट्रेन में बैठा पुणे से बॉम्बे आ गया है, बॉम्बे आकर वो शौक हो गया है कि ये जो इतिहास था 1857 के बाद तो ईस्ट इंडिया कंपनी बंद हो गई थी, बट ईस्ट इंडिया तो अभी भी यही है। तो वो बोल रहा है कि मैं ज़रूर किसी और दुनिया में आ गया हूँ, ये मेरी दुनिया नहीं है। तो वो फॉर्ब्स की बिल्डिंग में जाता है अपने बेटे का पता करने कि क्या विनय गायतोंडे यहाँ पर काम करता है, कि रियल वर्ल्ड में तो वो उसका बेटा करता है काम, तो वहाँ पे बोलता नहीं काम करता। तो क्योंकि वो किसी और दुनिया में आ गया है तो वहां पर उसे अपना बेटा विनय गायतोंडे भी नहीं, ये हो रहा है, ठीक है।
क्लियर? ओके, अब नेक्स्ट क्या हुआ, वो थैंक यू बोलता है रिसेप्शनिस्ट को और उस बिल्डिंग से बाहर आ जाता है। He had a habit of not to worry about his stay arrangement. तो गायतोंडे की आदत होती है कि वो कहाँ पर रुकेगा, उसे होटल लेना चाहिए क्या नहीं, इन सब की उसको परवाह नहीं होती, ठीक है। तो उसका मेन डिज़ायर क्या था, मेन इच्छा क्या थी कि मुझे फटाफट से लाइब्रेरी जाना है, लाइब्रेरी ऑफ एशियाटिक सोसाइटी मुझे जाना है और वहाँ जाकर मुझे पता करना है कि ये हिस्ट्री चेंज हुई तो हुई कैसे, तो ये पजल को सॉल्व करना है। तो वो क्या करता है, एक रेस्टोरेंट में बैठ के फटाफट से अपना खाना खाता है और उसके बाद टाउन हॉल की तरफ वो जाने लगता है, यानी कि लाइब्रेरी की तरफ वो जाने लगता है। हाँ बेटा Shivam, Forbes building parallel world में। अच्छा एक बात बताओ, अगर मैं यहाँ से अभी पचास साल पहले चली जाऊँ, जो बड़ी बड़ी बिल्डिंग्स हैं वो तो वहीं रहेंगी ना, बिल्डिंग थोड़ी चेंज हो जाएगी। आप सोचो, आप सोचो अगर मैं यहाँ से अभी पास्ट में ट्रैवल कर लूँ तो मेरी दुनिया बदलेगी ना। मैं मैं देखूंगी कि अरे मेरा भाई कहाँ है, मेरी मम्मी कहाँ है, मेरे पापा कहाँ है। मैं देखूंगी अरे क्या मेरे पापा इस बिल्डिंग में काम करते हैं, राइट। यहाँ तो मैं समझ जाऊंगी कि मैं किसी और दुनिया में, तो यही हो रहा है वहाँ, ठीक है। अब आगे क्या हुआ, he was happy to see the town hall building still exist. देखो अब रियल वर्ल्ड में क्या था, मान लो मेरे यहाँ पर मुझे पता है कि बगल में पार्क है, अब मैं क्या कर रही हूँ, किसी और वर्ल्ड में हूँ, मैं आकर देख रही हूँ पार्क है, हाँ पार्क तो अभी भी है। तो वैसे ही ये टाउन हॉल देखने जा रहा है कि अरे टाउन हॉल तो है। तभी हो सकता था कि फॉर्ब्स की बिल्डिंग एग्जिस्ट ही ना करती उस टाइम पे, बट वो कर रही थी एग्जिस्ट, तो वो अंदर चला गया और जाकर उसने पूछ लिया कि मेरा बेटा यहाँ काम करता है कि नहीं, ठीक है, चीज़ें तो वही रहेंगी। अब आगे क्या हो रहा है, टाउन हॉल बिल्डिंग वहां पर थी, उसमें एक लाइब्रेरी भी थी, तो वो लाइब्रेरी में जाता है और वो वहां पे रिक्वेस्ट करता है कि प्लीज़ मुझे एक लिस्ट दे दो हिस्ट्री की बुक्स की, ठीक है। अब उसने भी कुछ बुक्स लिखी हुई थी हिस्ट्री की, ठीक है, तो वो अपनी बुक्स भी मांगता है कि भाई मुझे क्या चाहिए, मुझे बुक्स चाहिए। पांच बुक्स आ जाती है उसके पास जो टेबल पर होती हैं। पहली बुक में क्या होती है, जो हिस्ट्री होती है वो अशोका के टाइम तक की होती है, वो सारी हिस्ट्री पढ़ता है पहली बुक की। तो पहली बुक में तो अशोका के टाइम की हिस्ट्री सेम होती है, जो उसने रियल वर्ल्ड में पढ़ी थी और जो पैरेलल वर्ल्ड की हिस्ट्री है वो सेम है, ठीक है। सेकेंड बुक में क्या होता है, समुद्रगुप्ता तक की होती है। थर्ड में मोहम्मद गौरी तक की होती है। फोर्थ बुक में औरंगजेब तक की होती है, डेथ ऑफ औरंगजेब तक। तो ये हिस्ट्री की बुक्स उसके टेबल पर पांच बुक्स आती हैं, ठीक है। अब क्या होता है बच्चों, यहां तक तो यानी कि औरंगजेब की डेथ तक हिस्ट्री में कोई भी चेंज नहीं होता, चेंज इसके बाद ही होता है, यानी कि लास्ट फिफ्थ बुक में, समझ रहे हो, पांच बुक आ जाती है उसके पास हिस्ट्री की कि भाई हमारा इतिहास जहां से शुरू हुआ से लेकर अब तक, ठीक है। अगर आप जाओ लाइब्रेरी में और आप बोलो भाई अपने को हिस्ट्री की बुक्स, तो आपको ला कर दे देंगे, ये ले तेरी हिस्ट्री की। तो वो क्या कर रहा है, वो पढ़ना शुरू करता है। पहली बुक में सेम है हिस्ट्री, दूसरी में थी, चार बुक औरंगजेब की डेथ तक हिस्ट्री सेम है, पांच। अब वो समझ जाता है कि मतलब ये पांचवी बुक से ही कुछ तो हिस्ट्री में चेंज हुआ है।
ओके बेटा छवि, अभी तो चैप्टर पढ़ लो बेटा, ठीक है। तो गंगाधर पंत क्या बोलता है, वो रीड करना शुरू करता है बुक को दोनों एंड से। दोनों एंड से मतलब ऐसे भी कर रहा है, ऐसे भी कर रहा है, ठीक है। एक बुक है क्या मेरे पास कोई, लेट्स से ये बुक है, ठीक है। अब ये क्या कर रहा है, मान लो ये हिस्ट्री की बुक है, अब वो इसको पीछे से भी पढ़ रहा है और यहाँ से भी पढ़ रहा है, ठीक है, कि कहाँ कहीं पर मैं ऐसे बीच के पन्ने पर आ जाऊं जहां से मुझे पता चल जाए कि इस पेज पे हिस्ट्री मेरी अलग हुई है। क्लियर, समझ में आया गाइस? ठीक है, इज इट क्लियर? ओके। तो अब क्या होता है, तो वो फाइनली एक ऐसे पॉइंट पे पहुंच जाता है जहां से उसे पता चल जाता है कि भाई हिस्ट्री टू का डिफरेंट टर्न, यानी कि जो हमने, जो मैंने, तुमने, जो उसने रियल वर्ल्ड में हिस्ट्री पढ़ी है वो अलग है। फाइनली वो उस पॉइंट पे पहुंच जाता है। यहां तक समझ में आया? किसी को कोई डाउट है? अगर किसी को कोई डाउट है तो अभी पूछ लो मुझसे जल्दी बेटा। देखो पूरा चैप्टर तो ऑब्वियसली आज हम खत्म नहीं करेंगे, है ना, कल होगा ये चैप्टर खत्म, बट इतने में कोई डाउट है तो पूछो जल्दी। हाँ जी, यस मैम, नो मैम, कुछ आ सकता है मेरे पास जोश में? वॉइस में क्या हो गया है? अभी आ रही है वॉइस मेरी सबको? अभी क्लियर है वॉइस? ठीक है, ओके। अब आगे क्या हुआ, अब ध्यान से सुनना। हिस्ट्री कहाँ से चेंज हुई बच्चों? बैटल ऑफ पानीपत से। तो उसे हिस्ट्री की बुक मिली जिसमें क्या हो रखा था बेटा, है ना, बैटल ऑफ पानीपत डिस्क्राइब किया गया था, ठीक है। अब इनके इतिहास में क्या था कि जो मराठा है ना वो जीत गए वॉर। अब आप डॉट्स को कनेक्ट करो, वो भाषण देने किस पे जाने वाला था कि अगर मराठा जीत जाते तो ये दुनिया कैसी होती, और वो एक्चुअल में अपने कॉमा में कहां पर पहुंचा हुआ है, जहां पर सही में मराठा जीत गए हैं, ठीक है। तो अब हिस्ट्री कहां से बदली बच्चों, पैरेलल वर्ल्ड की, जहां पर मराठास जीत गए हैं वॉर, ठीक है। Abdali was defeated, he was forced to run away to Kabul by the victorious Maratha army. So Abdali और जो मराठा आर्मी के बीच में वॉर हुआ था, रियलिटी में मराठा हार गए थे, बट उस बुक में क्या लिखा है कि मराठा जीत, ठीक है। The Maratha army was led by Sadashivrao Bhau and his young nephew Vishwas Rao. तो इसके अकॉर्डिंग, इस पैरेलल वर्ल्ड के अकॉर्डिंग, मान लो, मान लो कि आज मैं तुम लोगों से बात कर रही हूँ कि बेटा अगर बैटल ऑफ पानीपत में विश्वास राव की आर्मी जीत गई होती ना तो आज हमारा भारत कुछ और ही होता। और मान लो मैं सपने में सोई और मैं एक्चुअल में उस वर्ल्ड में पहुंच गई हूँ जहां पर कि मराठा जीत गए हैं, यानी कि मेरे दिमाग में वो ट्रिगर हुआ और मैं एक्चुअल में वहीं पहुंच गई जो मैं आपसे बात कर रही थी। यही चीज उसके साथ भी हुई है।
ठीक है बेटा साहिल प्रीत, ऐसा उसे लगा गायतोंडे को कि शायद मैं इस वर्ल्ड के लिए एग्जिस्ट करता हूँ। ठीक है, गॉट इट भाई। मराठा आर्मी, सदाशिव भाव और उसके जो यंग नेफ्यू थे विश्वास राव, वो लोग लीड कर रहे थे। अब बुक में कोई भी डिटेल डिस्क्रिप्शन तो नहीं था लड़ाई के बारे में, बट यहाँ पे आउटकम बताया हुआ था कि क्या हुआ उसके बाद। तो उन्होंने बहुत ही इंटरेस्ट के साथ पढ़ना शुरू करा। अब ऑब्वियसली वो देख रहे हैं कि लिखा भी उन्होंने ही हुआ है, है ना। वो क्या कर रहे हैं कि भाई लिखा भी उन्होंने ही हुआ है। और बेटा ये सब ना उसकी इमेजिनेशन में हो रहा है साहिल प्रीत, तो सपने में तो कुछ भी हो सकता है, किसी भी चीज़ का सेंस बन सकता है, है ना, घोड़े उड़ भी सकते हैं, कुछ भी हो सकता है। तो यहाँ पर वो बोल रहे हैं ये तो मैंने ही बुक्स लिखी हुई हैं। रियल वर्ल्ड में उन्होंने बुक्स लिखी है ना, तो वो रियल वर्ल्ड को और यहाँ से कनेक्ट, अब सपने में भी तो कुछ चीज़ें हम इसी वर्ल्ड की लेकर जाते हैं, समझ रहे हो ना, राइट। तो अब यहाँ पर क्या हो रहा है कि जो स्टाइल है वो भी उनका है, यानी कि उन्होंने ही बुक लिखी है, बट वो बोल रहे हैं ऐसा कैसा पॉसिबल है कि मैंने ही बुक लिखी है और मैं ही इसको पहली बार पढ़ रहा हूँ। ठीक है कि राइटिंग तो उन्हीं की है, उन्होंने ही लिखी है, जो वर्ड्स है सॉरी वो उन्हीं के हैं, बट मैं ही इस बुक को पहली बार पढ़ रहा हूँ, ऐसा कैसा पॉसिबल है। तो जो विक्ट्री है इस बैटल में, उन्होंने मराठा को मोटिवेट कर दिया टू अ ग्रेट एक्सटेंट। अब वो ये पढ़ रहे हैं कि मराठास कैसे जीते, ठीक है। तो यहाँ पर बताया गया इस बुक में कि भाई जो मराठा जीते ना उनसे उनका कॉन्फिडेंस बढ़ गया और उन्होंने क्या करा, मराठास बहुत ज़्यादा पावरफुल हो गए नदर्न इंडिया में। ईस्ट इंडिया कंपनी जो थी वो सारी डेवलपमेंट्स देख रही थी। पहले क्या होता था, हम ही लोग तो लड़ते रहते थे, अंग्रेज जो थे वो तो बाद में देखते थे कि अरे ये लड़ रहे हैं, इनमें और लड़ाइयाँ कराओ, राइट। तो यहाँ पर भी अब्दाली और मराठास में लड़ाई हो रही थी। ईस्ट इंडिया कंपनी क्या कर रही है, बैठकर बस देख रही है, पार्टिसिपेट नहीं कर रही है। तो अब इनके पैरेलल वर्ल्ड के अकॉर्डिंग ईस्ट इंडिया कंपनी को मराठास की पावर समझ में आ गई और उन्होंने जो प्लान था ना कि हम अपना एक्सपेंशन करेंगे, हम ईस्ट इंडिया कंपनी को भारत में लाएंगे, वो उन्होंने पोस्टपोन कर दिया मराठा के डर के मारे। ठीक है, समझ में आया? समझ में आया बेटा? बेटा Sakshi Gautam, it will all make sense. जैसे जैसे आप चैप्टर के एंड में जाओगे ना, सारी चीजें अपने आप डॉट्स कनेक्ट होते रहेंगे, ठीक है। तो अभी रियल वर्ल्ड में क्या हुआ था कि मराठास हार गए थे, ये मैं आपको रियल वर्ल्ड का भी बताती हुई जा रही हूँ ताकि आप लोग कंफ्यूज ना हो। बट इनके अकॉर्डिंग अभी क्या हो रहा है इनके दिमाग में कि मराठास जीत गए अब्दाली से, मराठास में कॉन्फिडेंस आ गया और ईस्ट इंडिया कंपनी मराठा से डर गई, इसलिए ईस्ट इंडिया कंपनी ने नदर्न साइड अपना कोई रूल बिछाया ही नहीं। ये इनके अकॉर्डिंग हुआ, ठीक। अब आगे क्या हो रहा है, Owing to this victory by Peshawars, influence of Bhau Sahib and Vishwas Rao increased. अब ये और पढ़ रहे हैं कि धीरे धीरे जो विश्वास राव का इन्फ्लुएंस था वो बढ़ता गया। अब after death of his father Vishwas Rao finally become the Peshwa. तो विश्वास राव 1780 में पेशवा बन गए। दादा साहेब जो थे वो उनको बहुत परेशान करने लग गए कि दादा साहेब को लोअर पोजीशन पे मूव करा दिया गया एंड फाइनली दादा साहेब रिटायर हो गए पॉलिटिक्स से। तो ये सारी हिस्ट्री की बातें हैं, ये थोड़ा सा और डिटेल हमें बता रखा है कि जो वो पैरेलल वर्ल्ड में पढ़ रहे हैं। मतलब आप सौ बात की एक बात याद रखो कि ये आपको ये बताना चाहता है कि कैसे ईस्ट इंडिया कंपनी मराठा के इन्फ्लुएंस से डर गई, क्योंकि मराठास ने अब्दाली को हरा दिया था और बैटल ऑफ पानीपत को जीत लिया था, तो ईस्ट इंडिया कंपनी अब मराठा से डर गई है और वो अपना एक्सपेंशन नहीं कर रही। ठीक है, अब आगे क्या हुआ, Vishwas Rao was as strong as East India Company. अब आगे हिस्ट्री में लिखा है कि विश्वास राव ईस्ट इंडिया कंपनी जितना स्ट्रांग हो गया और इसलिए ये कंपनी ने बिल्कुल पसंद नहीं करती थी। He and his brother were brave as well as politically clever. तो मराठास जो थे, जो विश्वास राव थे, वो बहुत ज़्यादा क्लेवर थे। देयरफॉर उन्होंने क्या करा, जो विश्वास राव थे, जो मराठास थे, उन्होंने अपना इन्फ्लुएंस पूरी इंडिया पे कर लिया और ईस्ट इंडिया कंपनी बेचारी साइड होती गई। ठीक है, ये उनके पैरेलल वर्ल्ड में लिखा है। उनके पैरेलल वर्ल्ड में अंग्रेजों ने हम पे शासन इतना किया ही नहीं है। ठीक है, बैटल ऑफ पानीपत मराठास जीते और तब से मराठास का ही रूल चलता हुआ आ रहा है। तो जो ईस्ट इंडिया कंपनी है वो अब बहुत ही छोटे एरिया पे रूल कर रही है, जैसे बॉम्बे, कलकत्ता और मद्रास। ठीक है, this was similar to their opponent European companies from Portugal and France. यानी कि जितने भी अंग्रेज लोग हैं उनका इन्फ्लुएंस कम है और जितने भी हमारे लोग हैं, मराठास है, पेशवाज है, उनका इन्फ्लुएंस हमारे भारत पे ज्यादा है उनके इतिहास के अकॉर्डिंग। क्लियर? ठीक है, अब आगे क्या हुआ, आगे जैसे जैसे चलते गए, Peshwas kept the Mughal Empire in Delhi alive due to some political reason. They were the real owners during nineteenth century. यानी कि दिल्ली पे पेशवास का ही रूल रहा और नाइनटीन्थ सेंचुरी तक पेशवा ही रूल करते रहे, ब्रिटिशर्स नहीं आए। पुणे उनका कैपिटल बन गया। They were quite clever to accept that technological developments were taking place in Europe. अब धीरे धीरे क्या हो रहा है कि जो पेशवाज हैं उन्हें समझ में आ रहा है कि टेक्नोलॉजी वाइज ना यूरोप बहुत अच्छा कर रहा है। ठीक है, टेक्नोलॉजी वाइज यूरोप बहुत ज़्यादा अच्छा बेहतरीन कर रहा है। अब देखो सौ बात की एक बात सुनो, अभी तक थोड़ा सा समअप कर देती हूँ कि क्या हो रहा है। ठीक है, समअप कर दूँ। देखो भाई, वो ट्रेन में बैठा, बॉम्बे आ गया, बॉम्बे आया, लाइब्रेरी में आया, पढ़ रहा है कि कहाँ से इतिहास चेंज हुआ। ठीक है, अब हमारे इतिहास के अकॉर्डिंग जो बैटल ऑफ पानीपत है।
वो मराठास हार गए थे रियल वर्ल्ड में। बट उसके दिमाग में क्या चल रहा है कि बैटल ऑफ पानीपत मराठास जीत गए। तो उसने हिस्ट्री की बुक ढूंढी जहां पर डिस्क्राइब कर रखा है कि एक्चुअल में मराठा जीत गए। अब क्योंकि मराठा जीत गए तो यहाँ से जो पैरेलल वर्ल्ड की हिस्ट्री चेंज होने लगी, ठीक है, यानी कि जिस दुनिया में वो जी रहा है उस दुनिया में मराठा ही राजा हैं, ईस्ट इंडिया कंपनी वहाँ राजा नहीं है, वहाँ अंग्रेजों का रूल नहीं चल रहा है। तो अब बात की एक बात, ठीक है, इतना समझ में आया कि मराठास का ही रूल है। नाइनटीन्थ सेंचुरी तक मराठास ही रूल कर रहे हैं और ईस्ट इंडिया कंपनी बहुत ही कम से हिस्से पे रूल कर रही है। थोड़े बहुत बॉम्बे का एरिया हो गया, मद्रास हो गया, बस कलकत्ता हो गया, ये बाकी ईस्ट इंडिया का कोई नामो निशान नहीं होने दिया मराठास ने। मराठास बहुत पावरफुल दिखाई गए हैं, ठीक है, ये सब वो पढ़ रहा है। अब आगे क्या हुआ, अब मराठास को समझ में आ रहा है, अच्छा ये सब ना सपना ही है, ठीक है, तो कंफ्यूज मत। अब मराठास को समझ में आ रहा है कि यूरोप में तो बहुत अच्छे से जो, अ, टेक्नोलॉजी है ना वो इस्तेमाल की जा रही है। तो ईस्ट इंडिया कंपनी ने सोचा कि ये एक अपॉर्चुनिटी है कि हम ना बिजनेस कर लेते हैं और बिजनेस के लिए ना हम अपना इन्फ्लुएंस बढ़ा लेंगे, कि बिजनेस करने के चक्कर में धीरे धीरे इन पे हम लोग अपना, अ, हमला बोल देंगे या अपना इन्फ्लुएंस बढ़ा लेंगे। तो अब क्या हुआ, मराठास ने एक्सेप्ट कर लिया कि ठीक है हम इन कंपनीज के साथ बिजनेस करेंगे। ऑब्जेक्टिव क्या था मराठास का कि ये जो ओ, जो ईस्ट इंडिया कंपनी है कि इंडियन सेंटर्स को ये अपना बना ले। ट्वेंटियथ सेंचुरी में और भी बहुत सारे चेंजेस आए इंडिया में, ठीक है, और ये चेंजेस क्या थे, वेस्टर्न पार्ट से इन्फ्लुएंस हो रहे थे। डेमोक्रेसी जो है वो इंडिया में धीरे धीरे आने लगी। कहने का क्या मतलब है कि उसके सपने में वही सारी चीजें चल रही हैं जो वो अपनी स्पीच में बोलने वाला था, ठीक है। जैसे कि अब मैं यहाँ पर थोड़ा सा रैप अप कर रही हूँ, जैसे कि अगर आप मुझे बोलो कि मैम अगर, अगर मैम अंग्रेज आए ही नहीं होते तो भारत कैसे होता, कल आप इस पे एक स्पीच देना हमें आकर, ठीक है। अब मैंने वो स्पीच लिख ली कि अगर अंग्रेज नहीं आए होते, है ना, मान लो मैंने यही लिख लिया कि मराठास जीत गए होते, मराठास जीते होते तो उन्होंने ऐसा किया होता, अगर ऐसा किया होता तो ये हो गया होता, ये सब मैंने लिख लिया। बट मेरे नींद में क्या है, वही सब चल रहा है जो मैंने लिखा हुआ है, ठीक है। मेरे नींद में यानी कि उसके कॉमा में वही सब चल रहा है जो उसने लिखा हुआ है, असली में नहीं चल रहा कुछ भी, असली में नहीं है ये। असली में तो अंग्रेजों ने हम पे किया है शासन, बट उसके दिमाग में, उसके पैरेलल वर्ल्ड में क्या है, हिस्ट्री की बुक में क्या लिखा है, भाई बैटल ऑफ पानीपत मराठा जीत गए और वहां से सारी चीजें होने लग गई, सारा रूल मराठा का होने लग गया। मराठास ने अलाउ तो कर दिया ईस्ट इंडिया कंपनी को कि हाँ भाई तुम हमारे साथ बिजनेस कर लो, अपने ही फायदे के लिए किया, क्योंकि मराठा बहुत चंद। तो यहाँ पे मराठास को बहुत तेज दिखाया गया, क्लेवर दिखाया गया कि हम भारतीय भी किसी से कम नहीं।
ऑल राइट, तो अब आगे क्या होता है? अब इस टाइम तक जो पेशवाज हैं had lost major part of their empire, ठीक है, they were slowly replaced by the institution that were elected through the of democracy. बोला गया धीरे धीरे नाइनटीन सेंचुरी के बाद भारत में डेमोक्रेसी आने लग गया और ये जो पेशवाज है इन्होंने अपना ये जो रूल था ये थोड़ा सा इनका साइड हो गया। अब ये जो किंगडम था दिल्ली में वो सर्वाइव कर गया। It was mainly because it did not have any authority now. जो दिल्ली का राजा था वो एक पावरलेस पर्सन था क्योंकि डेमोक्रेसी आ गया था। He had to obey the orders issued by others. Democracy आ गया, सरकार आ गई, गवर्नमेंट आ गई, तो राजाओं की पावर्स अब कम हो गई। अब ये जो ऑर्डर है ये अब पार्लियामेंट दे रहा था, ठीक है। तो मतलब तब से लेकर अब का इतिहास बताया गया है कि भाई मराठास ही रूल करते रहे, उसके बाद डेमोक्रेसी आ गई, पार्लियामेंट आ गया और जो राजा थे उनकी पावर अब बेटा जी कम हो गई। तो गंगाधर पंत पढ़ता ही जा रहा है, पढ़ता ही जा रहा है। अब उसको समझ में आने लग गया कि भाई he started understanding the India he had seen. इस कंट्री में ये जो वाइट पीपल थे Europe had not made Indian their slaves. India was self sufficient and people had respect for themselves. समझ रहे हो, जैसे कि हम, हम आज की डेट में बात करते हैं कि यार भारतीय ना कुछ और ही होते अगर अंग्रेज नहीं आए होते तो, है ना। आज तो भारतीय सेल्फ सफिशिएंट होते, उन्हें अंग्रेजों की जरूरत ही नहीं पड़ती। बट वो ये सब बातें फील कर रहा है। वो जिस पैरेलल वर्ल्ड में है ना, वहां पर स्लेव्स नहीं बना के रखा हुआ, वहां पर वो नहीं देख रहा कि अंग्रेज रूल कर रहे हैं क्योंकि उसके दिमाग में ये नहीं है। वहां पर वो नहीं देख रहा कि भारतीय जो है वो नौकर है, देख रहा है कि भारतीय सेल्फ सफिशिएंट है, मराठास में बहुत दिमाग है, ठीक है। Is it clear? यहां तक मेरे सारे बच्चों को समझ में आया? किसी को कोई डाउट है कि नहीं? जल्दी से बताओ। अब आगे क्या हुआ? अब वो ये भी देख रहा है कि इंडिया तो बहुत स्ट्रांग है, बिजनेस भी कर रही है इंडिया। इंडिया ने ब्रिटिशर्स को ये भी अलाउ कर दिया है कि तुम सिर्फ मुंबई को ऑक्यूपाई कर लो, है ना, तुम सिर्फ क्या कर लो, मुंबई को ऑक्यूपाई कर लो, वहां अपना हेडक्वार्टर बना लो, वहां पर अपना एक छोटा सा ऑफिस खोल लो जो कि हमारी कंट्री के मेन एरिया से बिल्कुल दूर रहेगा, ठीक है। और ये जो एग्रीमेंट है ना, मतलब उसके अकॉर्डिंग हम भारतीयों ने अंग्रेजों को मुंबई रेंट पे दे रखा है, लीज पे। कब तक के लिए? 2001 के लिए। कि 1908 में एक एग्रीमेंट साइन कर लिया था, ऐसा अपने दिमाग में उसको लग रहा है कि 1908 में एक एग्रीमेंट साइन हुआ था कि भाई हम अंग्रेज़ों को जो बॉम्बे है वो रेंट पे दे रहे हैं अपना छोटा सा ऑफिस चलाने के लिए, और ये एग्रीमेंट 2001 तक है बस। तो इसमें ना हम इंडियंस को ऊपर दिखाया गया है और जो ब्रिटिशर्स है उन्हें नीचे दिखाया गया है कि ये कौन होते हैं हम पे रूल करने वाले। Got it?
यार बता दो यार, कितनी देर से पूछ रही हूँ, गॉट इट गॉट इट. ठीक है, तो यहाँ पर इंडियंस को ऊपर दिखाया गया है कि भाई जो इंडियंस हैं वो ऊपर है, उन्होंने किराए पर दिया है बॉम्बे इनको। अब वो जिस पैरेलल वर्ल्ड में आते ही देख रहा था ना बॉम्बे के हेडक्वार्टर लिखे, अब उसे समझ में आ रहा है कि 2001 तक इन्होंने किराए पे दे रखा है, 2001 के बाद ये भी खाली करा देंगे। गॉट इट? ओके। अब आगे क्या हुआ, गंगाधर कंपेयर कर रहा है कि ये एक कंट्री है और मैं जिस रियलिटी में रहता हूँ वो एक कंट्री है, उसमें तो अंग्रेजों ने रूल करा है, मतलब हमारी वाली जो हमें इतिहास पता है, तो इसको कंपेयर कर रहा है, ठीक है। और उसे क्या लग रहा है कि his examination and inspection were yet to be completed, कहता है अभी भी मुझे कुछ और खोज तो करनी है। उसे ये जानना था कि आखिर मराठा बैटल जीते तो जीते कैसे, ठीक है। ये आंसर करने के लिए वो और तेजी से बैटल को पढ़ने लगा। तो क्या जानना था, उसके मन में क्या कीड़ा उत्पन्न हो रहा था कि ये मुझे समझ तो आ गया, ये बैटल ऑफ पानीपत जीतने से सारे चेंजेस हुए, कि भारत आज़ाद हो गया, भारत मतलब आज़ाद क्या, भारत कभी आया ही नहीं इनके शिकंजे पर, ये बैटल ऑफ पानीपत जीते कैसे, एक्चुअल में हार गए थे, फिर ये यहाँ पर कैसे जीते, ठीक है। चलो तो आज हम यहीं तक पढ़ेंगे। अब ये जीते कैसे, क्या हुआ, ये हम पढ़ेंगे कल आठ बजे। तो कौन-कौन कल की आठ बजे की क्लास में आ रहा है मुझे एक बारी फटाफट से बता दो, because I am very excited. मैं अभी भी क्लास ख़त्म नहीं करती, अगर नौ बजे की क्लास नहीं होती मैं क्लास ख़त्म नहीं करती, बट कोई बात नहीं, इसका वन शॉट भी मैं आगे कभी बना कर दूंगी। पर अब ये डिटेल में समझना बहुत ज़रूरी है कि पूरे वाई टी पे मैंने देखा है कि लाइन बाय लाइन जिसने पढ़ाया है वो पाँच घंटे का है, और वरना लाइन बाय लाइन पढ़ाया ही नहीं है, समरी समरी है। तो एक बार तो बेटा लाइन बाय लाइन पढ़ना ज़रूरी है ना, समरी तो अपन बाद में भी कर लेंगे। एक बार किसी भी चैप्टर को लाइन बाय लाइन पढ़ना बहुत ज़रूरी है, ठीक है। हाँ, तो अब इसके आगे का हम लोग कल पढ़ेंगे, कल होपफुली ये चैप्टर हम लोग बिल्कुल कंप्लीट कर देंगे, ठीक है। प्लीज़ कल की क्लास में आ जाना, क्योंकि मैं नहीं चाहती कि ये चैप्टर किसी भी बच्चे का आधा रह जाए। और जितने भी बच्चे ये रिकॉर्डेड देखेंगे प्लीज़ बेटा नेक्स्ट लेक्चर भी ज़रूर देखना, ओके। चलो तो कल मिलते हैं आठ बजे बेटा। हाँ हाँ, पेपर कैसे आया, अभी पेपर तक तो पहुंचने दे, बताऊंगी ना कल कहाँ से आया पेपर जेब में, पेपर तक तो पहुंचने दे, सब क्लियर हो जाएगा। लास्ट में एक समरी भी दे दूंगी तो दिक्कत नहीं आएगी चैप्टर में, ठीक है। चलो भाई, तो यहाँ तक आई होप क्लियर है। एक बारी कमेंट करके मुझे ज़रूर बता के जाना, और कल सारे बच्चे आ जाना। I will wait for you guys. I love you so much. Thank you for today. Bye bye, take care and share this video with your friends as well. Thank you, bye bye. Telegram join कर लेना।